नमस्कार साथ ही हूँ, आप सभी का स्वागत है अध्यन 24 में और UP TGT PGT परिच्छा को लेकर एक एहम और बड़ी ख़बर निकल करा रही है जिसमें यहाँ पर सदस्यों की नियुक्ति और रिटार्मेंट को लेकर अपडेट है साथ में परिच्छा तिथी को लेकर भी यहाँ पर एक अपडेट मिली है कब तक कराई जाएगी परिच्छा तो सारक कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो प्लेज वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा और यदि आप चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजएगा क्योंकि इसके ओफिसल वेबसाइट से हमारा डारेक्ट कॉंटेक्ट है जो भी अपडेट आनी होती है मैं आपको पहला ही बता देता हूँ इतना तो आप सभी जानते हैं कि परिच्छा जो है उनका रिटार्मेंट हो रहा है आठ अपरेल के आसपास चैन बोट के जनकारी के अनुसार पुराने आयोक के द्वारा यूपी टीजटी और पीजटी की परिच्छाएं नहीं कराई जाएंगी नए आयोक का गठन अपरेल के महीने में ही होगा जो कि 15 अपरेल तक बताया जा रहा है जैसे ही नए सरस्यों का चैन प्रकरिया सुरू होगा उसके बाद परिच्छा की यूटितियां है वो गोसित होंगी लेकिन एक अनुमानता जो डेट बताई जा रही है अक्टूबर के महीने में परिच्छा फिर संभव यहां पर है क्योंकि इधर आप लोग अपनी तयारी शुरू कर दिजी अभी परिच्छा में समय है अपरेल में परिच्छा नहीं होगी नहीं मैं जून जुलाई अगस्त में आताएं